Hello friends, welcome back to my YouTube channel Ayurved herbal care. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं काफ़ी इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। थंबनेल देखकर आपको पता ही चल गया होगा कि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आंवला पाउडर के बारे में। यानी आंवला पाउडर का जो यूज़ है वैसे तो वो सदियों से चलता आ रहा है क्योंकि ये एक औषधि फल है। तो आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि आंवला पाउडर के जो फ़ायदे हैं वो आपको किस किस तरह से मिल सकते हैं, आपको आंवला पाउडर कैसे यूज़ करना है और साथ ही इसके काफ़ी सारे कुछ नुकसान भी होते हैं, तो आपको वो नुकसान के बारे में भी पता होना चाहिए आंवला पाउडर अगर आप यूज़ कर रहे हैं या यूज़ करने के लिए सोच रहे हैं तो। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं और डिटेल में बात करेंगे। आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम्स है तो आप ये आंवला पाउडर का इस्तेमाल करके अपनी इन प्रॉब्लम से भी छुटकारा पा सकते हैं, उसके बारे में भी आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। डिटेल में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली मेरी इस तरह की आयुर्वेदिक हेल्दी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। आंवला एक ऐसा फल है जिसका उपयोग हम लोग पूजा में, सेहत के लिए, खाने के लिए और यहाँ तक कि औषधीय लाभ के लिए भी करते हैं। आयुर्वेद में आंवले के फ़ायदे के बारे में तो बहुत ही डिटेल से बताया गया है, इसलिए यह जानकर कोई हैरानी नहीं होगी कि आंवला पाउडर के फ़ायदे भी बहुत सारे हैं। अगर हम बात करें तो आंवला पाउडर देसी उपाय में एक मुख्य सामग्री के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। आंवला पाउडर का स्वाद कड़वा होता है और इसे आंवला सुखा करके बनाया जाता है, तो इसमें अदरक, शहद या नींबू के साथ इसे खा सकते हैं और इन सभी सामग्री की मदद से आंवले का कड़वापन आप कम कर सकते हैं और इससे आंवले के फ़ायदे और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। मार्केट में आंवला पाउडर या आंवला जो चूर्ण होता है बहुत ही आसानी से मिल जाता है और इसका इस्तेमाल हम कई सारी बीमारियों में करते हैं। तो आइए जानते हैं एक एक करके कि आंवला पाउडर आपको कैसे इस्तेमाल करना है, किन किन चीज़ों में आपको ये फ़ायदा देता है और आगे हम बात करेंगे इसके नुकसान के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि आंवला पाउडर जो है उसमें क्या-क्या तत्व होते हैं। आंवला आयुर्वेद से जुड़ा हुआ है, जिससे हम यह कह सकते हैं कि आंवला पाउडर में पौष्टिक आहार भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो देखिए, आंवला पाउडर के फ़ायदे इसमें मौजूद विटामिन ए और विटामिन सी से भरपूर है और यह दोनों ही विटामिन एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करते हैं, जो आपको कई तरह की बीमारियों से लड़ने में मदद करेगा। आंवला पाउडर के फ़ायदे एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के साथ साथ इसमें टैनिन और फ्लेवोनाइड पाए जाते हैं, जो पौधे आधारित एंटीऑक्सीडेंट हैं।
आंवला पाउडर के फ़ायदे इसमें मौजूद फास्फोरस, आयरन और कैल्शियम के कारण भी बढ़ जाते हैं। आंवला पाउडर के फ़ायदे वेट लॉस में भी आपको काफ़ी हेल्प करते हैं। 100 ग्राम आंवला पाउडर में सिर्फ 2 ग्राम फैट होता है। इसे आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं वेट लॉस के लिए। तो आइए आप बात करते हैं आंवले पाउडर के फ़ायदे के बारे में एक एक करके। सबसे पहले देखिए, आंवला पाउडर जो है वो आपको फ्री रेडिकल से बचाता है। अब फ्री रेडिकल क्या है ये आपको मालूम होना चाहिए। फ्री रेडिकल या फिर फ्री ऑक्सीजन परमाणु होते हैं जो शरीर के स्वस्थ सेल के साथ मिलकर शरीर को नुकसान देते हैं। वहीं दूसरी तरफ एंटीऑक्सीडेंट इन फ्री रेडिकल से शरीर का बचाव करते हैं। एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल के साथ मिल जाते हैं और स्वस्थ सेल को इनके द्वारा होने वाले नुकसान से बचाने में मदद करता है। अगर शरीर में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा सही बनी रहेगी तो फ्री रेडिकल्स का खतरा आपको कम होगा, जिस वजह से डाइट में एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर खाद्य पदार्थ होना बहुत ज़रूरी है। आपको बता दूं कि आंवला पाउडर के फ़ायदे एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जिस वजह से आप आसानी से अपनी डाइट को एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर बना सकते हैं। यानी रोज़ाना एक चम्मच आंवला पाउडर का सेवन करने से आपको कई सारे फ़ायदे आसानी से मिल जाएंगे। आइए अगले फ़ायदे के बाद में बात करते हैं, वो है weight loss. Amla powder weight loss में आपको काफ़ी हेल्प करता है, मैंने बताया था। ऐसा इसलिए है क्योंकि 100 ग्राम आंवला पाउडर में सिर्फ 2 ग्राम फैट होता है, जो वजन कम करने के लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। इसके अलावा आंवला पाउडर के फ़ायदे इसमें मौजूद फाइबर के कारण भी होते हैं। यानी फाइबर का सेवन करने से आपका पेट लंबे समय के लिए भरा रहेगा, जिस वजह से आप बार-बार नहीं खाएंगे और आपका वजन कम करने में आपको काफ़ी हेल्प होगी। आंवला पाउडर फाइबर से भरपूर होता है, जिससे मेटाबॉलिज्म बहुत अच्छा होगा और साथ ही आंत भी आपकी स्वस्थ रहती है। इन दोनों के स्वस्थ रहने से वेट लॉस में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और वेट लॉस के लिए आंवले जूस का सेवन करना भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आंवला जूस को फैट बर्न करने के लिए ख़ास तौर पर जाना जाता है। दोस्तों, अगर आपके पास आंवला पाउडर अवेलेबल नहीं है, आप ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट पर जाकर के बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पे आंवला पाउडर जो कि ऑर्गेनिक तरीके से बनाया है उसे परचेज़ कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात करते हैं ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर एक आम बीमारी सी हो गई है। आयुर्वेद में आंवला पाउडर का उपयोग दवाई के रूप में ब्लड प्रेशर के लिए भी किया जाता है। अगर आपको बीपी से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप ज़रूर इस्तेमाल करें। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करने में मदद करता है और ब्लड वेसल्स को सिकुड़ने नहीं देता।
आंवला पाउडर से कई सारे ज़रूरी मिनरल्स मिलते हैं, जैसे कि फास्फोरस, आयरन और कैल्शियम। ये सभी मिनरल्स ब्लड वेसल्स को सिकुड़ने नहीं देते और शरीर में खून के बहाव को सामान्य बनाए रखने में मदद करते हैं। खाली पेट आंवला जूस का सेवन करने से कई सारी बीमारियों में आपको बचाव हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद इस विषय में आप एक बार डॉक्टर से ज़रूर से लें, सलाह लें। अब आइए बात करते हैं सबसे <clears throat> इम्पॉर्टेंट चीज़, वो है हमारा हार्ट, दिल। तो सेहतमंद दिल के लिए आंवला पाउडर किस तरह से कारगर है? आंवला पाउडर के फ़ायदे से शरीर में खून का बहाव अच्छा बना रहता है। ऐसा होने से आपका दिल स्वस्थ रहेगा और ब्लड प्रेशर भी सामान्य रहता है। आंवला पाउडर में मौजूद मिनरल्स की मदद से ब्लड वेसल्स खुली रहती हैं, जिससे कोलेस्ट्रॉल जमा होने के आसार कम हो जाते हैं और हमारे दिल के लिए बहुत ही लाभदायक है। आंवला पाउडर विटामिन सी से भरपूर है, जो दिल को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। आंवला पाउडर के सेवन करने से हमारा जो शरीर में ख़राब कोलेस्ट्रॉल का लेवल उसको भी कम करता है। आमतौर पर जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़्यादा रहता है उनके लिए आंवला लाभदायक साबित हो सकता है, लेकिन इसके बावजूद डाइट में किसी भी तरह का बदलाव करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अब आइए बात करते हैं हमारे खूबसूरत आँखों से लेकर के। आंवला पाउडर के फ़ायदे स्वस्थ आँखों के लिए भी मौजूद हैं, क्योंकि आंवला विटामिन ए से भरपूर है, जो आँखों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। इसके अलावा आंवला पाउडर के फ़ायदे इसमें मौजूद केमिकल कैरोटीन से भी बढ़ जाते हैं। कैरोटीन एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट है, जो आंखों को फ्री रेडिकल के खतरे से बचाकर रखने में मदद करेगा और साथ ही बढ़ती उम्र में मांसपेशियों को खराब होने से भी बचाता है। विटामिन सी से भरपूर होने के कारण आंवला आंखों की मांसपेशियों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है, जिससे बढ़ती उम्र के आसार आंखों पर जल्दी से नज़र नहीं आते। विटामिन सी से भरपूर डाइट होने के कारण मोतियाबिंद होने के आसार भी कम हो सकते हैं। अब आइए बात करते हैं हमारे सबसे इम्पॉर्टेंट बॉडी का पार्ट है, वो है हमारा ब्रेन, दिमाग। यानी आंवला पाउडर के सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद तत्व इसमें पाए जाते हैं एंटीऑक्सीडेंट। आपको बता दूं कि एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करेगा, जो शरीर को नुकसान देते हैं। फ्री रेडिकल्स के द्वारा होने वाली एक बीमारी है भूलने की बीमारी, जो बढ़ती उम्र में तो हो सकती है। आंवला पाउडर के लाभ यहाँ पर भी काम आते हैं, क्योंकि यह फ्री रेडिकल के खतरे से आपको बचा कर रखता है। विटामिन सी दिमाग को स्वस्थ बनाए रखने में भी मदद करेगा और साथ ही विटामिन सी से भरपूर डाइट होने के कारण दिमाग की बीमारी भी होने के आसार काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। अब आइए बात करते हैं आंवला पाउडर सेहतमंद स्वस्थ त्वचा के लिए। आंवला पाउडर के फ़ायदे त्वचा से भी यानी आपकी स्किन से भी जुड़े होते हैं।
आंवला पाउडर का सेवन करने से आपकी त्वचा में एक चमक आती है, क्योंकि आंवला में विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी त्वचा में से डेड सेल्स को निकालने में मदद करते हैं और साथ ही आपके अगर एक्ने, पिंपल्स की प्रॉब्लम है, मुहासे को भी त्वचा से दूर रखता है। एक चम्मच आंवला पाउडर का सेवन शहद के साथ करने से खून साफ होने में मदद मिलती है। खून साफ रहने से कई तरह की बीमारियों से भी आपको बचाव मिलेगा, जिससे शरीर और त्वचा दोनों ही हेल्दी और स्वस्थ नजर आएंगे। आंवला का सेवन करने से बढ़ती उम्र के आसार भी देरी से आते हैं, यानी आप समय से पहले बढ़ती उम्र है ऐसा नहीं दिखाई देंगे। आंवला पाउडर का उपयोग शहद और दही के साथ मिक्स करके फेस पैक बनाया जा सकता है और यह मिश्रण अगर आप 15-20 मिनट चेहरे पर लगाएं और इसके बाद पानी से धो लें तो आपकी जो स्किन है वो ग्लो करेगी, साथ-साथ बहुत ही हेल्दी नज़र आएगी। आंवला पाउडर को आप घर पे भी बना सकते हैं, अदरवाइज़ मैंने वेबसाइट का लिंक आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप ख़रीद सकते हैं। अब आइए बात करते हैं आंवला पाउडर के नुकसान के बारे में। ये चीज़ आपको ज़रूर पता होनी चाहिए, यानी जिस खाने की चीज़ के फ़ायदे होते हैं उसके नुकसान भी होते हैं, ऐसा आंवला पाउडर के साथ भी है। आंवला पाउडर के फ़ायदे जानने के बाद आप इसको अपनी डाइट में शामिल करना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले इस पाउडर के नुकसान के बारे में भी जान लीजिए। आपको बता दूं कि आंवला पाउडर के नुकसान इसका सेवन अधिक मात्रा में करने से होता है। गर्भवती महिलाओं को आंवला पाउडर के सेवन से दूर रहना चाहिए। आंवला पाउडर का सेवन गर्भवती महिलाओं को नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में होता है जो कि आपके वजन को बढ़ा सकता है। आंवला पाउडर को प्लेटलेट कम करने के लिए भी जाना जाता है। अगर आंवला का सेवन अधिक मात्रा में किया गया तो चोट लगने पर खून का बहाव ज़्यादा मात्रा में हो सकता है और ब्लड क्लोटिंग में दिक्कत आ सकती है। आंवला पाउडर का सेवन दिन में एक चम्मच ही करें या फिर एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद कितना क्वांटिटी लेना चाहिए उसका आप उनसे कंसल्ट ज़रूर करें। सो दोस्तों, आंवला पाउडर के वैसे तो कोई ख़ास नुकसान नहीं है, बट हाँ एक बार आप इसको मतलब या तो एक चम्मच के आसपास इस्तेमाल करें या डॉक्टर से कंसल्ट करें अगर आपको लाइक बीपी, कोलेस्ट्रॉल ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो। आंवला के फ़ायदे आयुर्वेद के समय से ही पॉपुलर हैं, जिसकी वजह से इसका उपयोग करना फ़ायदेमंद माना जाता है। आंवला का सेवन कई तरह से आप कर सकते हैं, जैसे कि सूखा पाउडर, अचार, मुरब्बा, गुड़ या शहद के साथ ही। तो क्या आप आंवले पाउडर का सेवन कर रहे हैं या आप किस तरह से आंवला का सेवन करना पसंद करते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगी होगी। तो वीडियो को एक लाइक करके, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें लिख करके पूछ सकते हैं। Thank you for the watching friends.